Hey guys my name is Naman and welcome back to our channel तो आज की इस वीडियो में हम speed test comparison करने जा रहे है newly launched Redmi Note 10 Pro का Samsung Galaxy F62 के साथ में अगर मैं यहाप इस specifications की बात करूँ तो आपको Redmi Note 10 Pro में Snapdragon 732G processor मिल जाता है वहीं पे Samsung में आपको Exynos 9825 processor मिल जाता है दोनों में ही जो RAM है वो 6GB की है और Android version भी आपको 11 मिलता है तो by default आपको Android 11 का version मिल जाता है एक चीज़ में बता दूँ कि इन दोनों में काफी जादा है वो है price में यहाँ पे Redmi Note 10 Pro का यह वाला जो वेरेंट है वो 17,000 रूपीज का है और Samsung का वेरेंट है यह 24,000 रूपीज का है और दोनों में ही एक तरीके से RAM एक ही मिल जाती है तो मैं काफी जादा इंट्रेस्टेटेट हूँ कि कौन सा फोन अच्छा परफॉर्म करता है और RAM मैनेजमेंट वागे भी हम आगे चल के देखने वाले है तो काफी इंट्रेस्टेंग वीडियो होने वाली है पूरा वीडियो अच्छे से देख लो और अगर आप लोग चैनल पर नए हो फर्स टाइम वीडियो देख रहे हो तो क्याइस सब्स्ट्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल आइकन को दबा देना क्योंकि हमें काफी जल्दी वन लैक की फैमिली करनी है यहां पर दोनों ही फोन में रैम जो है क्लियर कर दीए कोई भी अप्लिकेशन आपको रैम में नहीं मिलती है अगर कंट्रॉल प्याना जाकर खोल के दिखा हो तो यहां पर वाइफाय दोनों कनेक्टेड है उसी के साथ मैं फ्लाइट मोड यहां पर और अन करके रखा हुआ तो यहां पर यह बूटिंग में चला गया है, जब तक यह बूट होता है मैं एक चीज़ बता दूँ कि Redmi Note 10 Pro की उपर में डीटेल में camera review लेकर लेकर आ चुका हूँ, unboxing आपको देखने को मिल जाएगी, charging test देखने को मिल जाएगा, काफी detail में content में बना रहा हूँ तो आपको link description में मिल जाएगी, वही पर Samsung की उपर जो है, मैं full review अल्रीडी लेकर आ चुका हूँ, unboxing की video भी आपको मिल जाएगी, तो almost जितनी भी वीडियो में आपको बता रहा हूँ, सब की link में description में दे दूँगा, तो आप जाके check out कर सकते हैं, कुछ सा phone जल्दी से boot up होता है, तो guys यह यहाँ पर हम फटा फट से हमारी application वाले page पर चलते हैं, जहाँ पर मैंने सारी application को अच्छे से set करके रखा हुआ है, तो यहाँ पर सबसे पहले Twitter है, let's open this app, 123, तो यहाँ पर Samsung F62 में application Twitter open हो गई है जल्दी से, अब open करते है Facebook 123, तो यहाँ पर भी Samsung F62 में Facebook जल्दी open हो गया है, अब Instagram की बारी है 123, ओके तो यहाँ पर भी जो है आप देख सकते हैं, Samsung F62 में Instagram पहले खुल गया है, अब यहाँ पर मैं अपनी profile में चले जाता हूँ, और profile में जाके मैं similar photos जो है मैं खोल लेता हूँ, तो यहाँ पर जो है मैं दोनों ही phone में मेरी profile है, यहाँ पर similar मैंने photo open कर अब ही तक Samsung F62 में application जल्दी open हो रही है, let's open the play store 123, यहाँ पर kind of similar सा था, थोड़ा सा मेरे साब से nanosecond Redmi Note 10 Pro की speed मुझे लगी है, अब flip card खोलते है 123, यहाँ पर Redmi Note 10 Pro में एक तरीके से page जल्दी load हो गया है flip card का, तो yes दो application थोड़ी सी जल्दी खोल गई है, let's open the geekbench 123, तो यहाँ यहाँ पर F62 में आप देख सकते हैं थोड़ी सी जल्दी application खोल गई है, फटाफट से इसका जो है benchmark जो है हम रन करते है, 123, तो गईज आप देख सकते हैं, यहाँ पर Redmi Note 10 Pro में थोड़ा result जल्दी आया था, यहाँ पर single core में आपको Redmi Note 10 Pro में ज्यादा मिल रहा है, वहीं multi core में आपको Samsung के F62 में ज्यादा score मिल रहा है, अगर मैं बात करूँ security level की तो दोनों में ही आपको wideband and level का support मिल जाता है, आप देख सकते हैं L1 यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसको अब minimize करते हैं, अब खोल लेते हैं prime video, 123, तो यहाँ पर F62 में प्राइम जो है थोड़ा जल्दी के बारे में बता देता हूँ, यहाँ पर आप clearly देख सकते हैं कि Redmi Note 10 Pro में आप 0.46 GB per R के साब से देख सकते हो, यहाँ पर आपको 1.82 GB per R का support मिलता है, तो yes, F62 में आपको ज्यादा better quality जो है देखने को मिल जाएगी prime में, और उसी के साथ मैं अब बारी आती है, जो है हम करके देखते हैं इसका है, तो यह application open करते हैं, 1, 2, 3, तो यहाँ पर भी F62 में जल्दी application open हो गई है, let's do the speed test of internal storage, so 1, 2, 3, So guys, यहाँ पर Samsung Galaxy F62 में results आ चुके है, read speed 806 Mbps बता रहा है, और write 273 Mbps बता रहा है, हमारा Redmi Note 10 Pro भी हो चुका है, यहाँ पर read speed 533 Mbps बता रहा है, काफी कम बता रहा है as compared to F62, और write speed 267 Mbps बता रहा है, तो यह भी कम बता रहा है, बट मैंने इससे पहले एक बार test out किया था, दोनों में write speed को एक तरीके से similar ही बता रहा है, यहाँ पर read में काफी difference हमें देखने को मिल रहा है, 806 Mbps F62 में मिल रहा है, और 533 Mbps यहाँ पर Redmi Note 10 Pro में मिल जाता है, तो यह आपको read, write, speed दोनों की memory की आपको देखने को मिल जात है, और यहाँ पर हम download folder के अंदर आ चुके है, यहाँ पर मैं जो है, दोनों की zip file को एक तरीके से type इसका रख रहा हूं, और दोनों को हम create कर दे रहा है, 123, तो यहाँ पर मैं आगर आप लोगों को speed बताऊं, तो zipping के मामले में जो है, दोनों एक जैसे लग रहा है, मुझे already हो चुका है, और यहाँ पर अब हुआ है, तो यहाँ पर आप देख सकते है, zipping के मामले में F62 आगे था, अब यहाँ पर हम एक बार जो है, हम यहाँ फटा-फट से इसको अंजिप करके देख लेते हैं, कि भाई, कौन सा जल्दी से extract होता है, तो 1, 2, 3, तो यहाँ पर extract file म मामले में, यहाँ पर F62 काफी आगे था, तो अब आगे बढ़ते हो और बात करते हैं, काइन मास्टर की, तो इसको open करते हैं, यह एक video editing tool है, 1, 2, 3, तो यहाँ पर icon F62 में जल्दी आ चुका है, और yes, यहाँ पर F62 में जल्दी open हो चुका है, लेकिन यह add आ गया है, downloads में जा नहीं करूंगा, export का button तबाऊंगा, 1, 2, 3, और यहाँ पर जो है, दोनों के skip करते हैं, और यहाँ पर exporting जो है, दोनों की start हो चुकी एक ही time पे, लेकिन आप देख सकते है, F62 काफी जल्दी जल्दी जो है, export कर रहा है, results आप लोगों के सामने है, Exynos का 9825 जो है, काफी अच् इसको भी हम close कर देते हैं, तो यह close होके है, आप देख सकते हैं, भाई की exporting के time पे भी F62 आगे है, read, write के मामले में भी जो है, मुझे F62 आगे लगा था, यहाँ पर हम chrome जो है, open कर लेते हैं, browser को, 1, 2, 3, तो यहाँ पर जो है, F62 में जो है, पे जल्दी लोड हुआ है, अब प्रफट से मैं यहाँ पर अपनी website डालता हूँ, तो यहाँ पर दोनों ही website को एक साथ open करते हैं, देखते हैं, क्वी कौन सा, okay, यहाँ पर Redmi Note 10 Pro में जो है, page जल्दी लोड हुआता है, यह हमारी website है, इसका एक और page हम open करते हैं, 1, 2, 3, यहाँ पर load हो रहा है, और Redmi Note 10 Pro में जो है, page जल्दी लोड हो गया है, थोड़ा सा, तो इतना difference जो है, आपको देखने को मिल जाएगा, तो guys, यहाँ पर website डालता है, अब बार ही आती है by games की, सबसे पहले हमें मिल जाता है call of duty, तो इसको फटा फट से open करते हैं, 1, 2, 3, यहाँ पर call of duty को open करते हैं, let's see, okay, यहा जाब आया है, दोनों ही एक तरीके से logout है, लेकिन, okay, यहाँ पर जो है, Redmi Note 10 Pro में, जो है, loading screen जल्दी आ गई है, sign up screen जल्दी आ चुकी है, तो अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, और दूसरा game open कर लेते हैं, यह है, free fire, इसको भी open करते हैं, एक साथ, 1, 2, 3, I guess, okay, तो यहाँ पर F62 जो है, login पेज पर जल्दी आ गया है, as compared to Redmi Note 10 Pro, अब next और last game है, Asphalt 9, इसको भी हम फटाफट से open कर लेते हैं, एक साथ, 1, 2, 3, okay, दोनों में ही load, okay, Redmi Note 10 Pro में, जो है, जो साइन अप पेज है, वो सबसे पहले आचुका है, Asphalt का, और यहाँ पर F62 में late हुआ है, तो भाई, यह चीज मैं यहाँ पर आप लोग को बता देता हूँ, कि result जो है, वेरी कर सकते हैं, लेकिन अभी जितना भी मैंने आप लोग को दिखाया है, गेमिंग के मामले में, Redmi Note 10 Pro जो है, तो होड़ा सा जो है, स्लाइटली कुछ सेकंड पहले गेम को ओपन कर रहा है, अप ओपनिंग टाइम में, यहाँ पर Samsung का F62 जो है, आगे मिला है, मुझे, आप लोग के सामने results थे, कई सारी application को जो है, यह जल्दी open करने में मैनेज कर दिया है, अब आगे बढ़ते हैं, अब RAM Management की बात कर लेते हैं, दोनों में 66GB की आपको RAM मिल जाती है, अब देख लेते हैं कि कौन सा फोन जो है RAM Management में सबसे आगे निकलता है, तो यहाँ पर पीछे से स्टार्ट करेंगे, S4 9 को open करते है, 1, 2, 3, तो यहाँ पर जो जो है, दोनों ही, गेम जो है RAM में बने हुए थे, आप Call of Duty की बारी है, ओके, Call of Duty भी जो है, दोनों में RAM में बने हुए, 6GB की RAM दोनों में मिल जाती है, यहाँ पर आप Chrome की बात करते हैं, हमारी website open है, यहाँ दोनों में ही पेज जो है, अलेडी ओपन है, कोई पेज लोड वो तो यहाँ दोनों ही जो है, डाउनलोड वाले पेज पे पे है, तो रैम में जो एक तरीके से बना हुआ है, तो अभी तक एक भी एप्लिकेशन RAM में जो है फेल नहीं हुए, इवन गेम तक जो है RAM में बने हुए थे, अब बात कर लेते हैं, यहाँ पे जो है तरीके से दोनो में ही RAM में बना हुआ था आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं DRM info की इसको उपन करते हैं यहाँ पर दोनों में लूड हुआ है लेकिन यहाँ पर F62 में जल्दी अपयर हो गया था Geekbench 5 यहाँ पर आप देख सकते हैं result यहाँ बने हुए है F62 में यहाँ फिर से यह test run करने को कह रहा है तो yes यहाँ पर F62 में जो है आप देख सकते है RAM management थोड़ा सा improvement मुझे लग रही है अब बात कर लेते है flip card की तो यहाँ पर जो है yes F62 फिर से जो है page को एक तरीके से फिर से reopen कर रहा है लेकिन यहाँ पर load हुआ Redmi Note 10 Pro में प्ले स्टोर की बात करते हैं यहाँ पर भी आप देख सकते है F62 में जो है page अलेडी open था यहाँ पर load हुआ अब Instagram की बात करते है तो नों में जो है post open था तो यहाँ पर जो है एक तरीके से दोनों में जो है loading लिया है लेकिन यहाँ पर RAM में था load तो यह ओविसली लेगा लेकिन RAM management में दोनों के में जो है यह था अब बात करते हैं Facebook की यहां पर F62 में जो है एक तरीके से वहीं से ओपन किया है और यहां पर RAM Management में जो है तरीके से F62 में रखा हुआ था अब Twitter की बात करते हैं यहां पर दोनों में एक तरीके से लोड हुआ है तो guys यहां पर एक चीज में बता दूँ कि RAM के मामले में जो है F62 को देने वाला हूँ तो guys यहां पर आप लोगों ने इसका Speed Test देख लिया है अब अगर मैं अपने Opinion दू तो भाई यहां पर जो है मुझे जादा फर्क मुझे फील नहीं हुआ है प्राइस के मामले से अकर हम compare करते है तो यहां पर F62 का प्राइस जो है 24,000 रूपीज है और यहां पर 17,000 रूपीज में मिल रहा है और अगर 17,000 रूपीज में सिमिलर जो एक तरीके से Speed Test मिल रहा है Speed जो है आमें मिल रही है तो मैं एक तरीके से Redmi Note 10 Pro को ही जो है विनर मानूंगा तो यह था Speed Test comparison बिट्विन Redmi Note 10 Pro और Samsung Galaxy F62 के बीच में इस वीडियो को हम यहीं end करते है आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई हो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक किये बिल्कुल ही माच जाना और चैनल पे ना यह वो फर्स्टाइम वीडियो करें तो सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन के बैल आइकन को भी दबा देना तो मिलते है नेक्स दक है कंश लेना और चैनल ओे माना और सबस्क्राइब कर दोस्ताइम वीडियो करद करेंगे हो